Hello friends, welcome to Tiny Garden. तो दोस्तों, मैं अक्सर बताती रहती हूँ मिट्टी में cuttings कैसे लगाएं, पानी में कैसे लगाएं। बहुत सारे मित्रों की cuttings लग भी जाती है मिट्टी में, पानी में, लेकिन अक्सर मुझसे मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स पूछते हैं कि मिट्टी में तो ठीक है, लेकिन जब वो पानी में cuttings लगाते हैं लग तो जाती है, यानी रूट्स डेवलप हो जाती हैं, लेकिन अब उनका क्या करें, हमेशा तो पानी में रख नहीं सकते, मिट्टी में तो ट्रांसफ़र करनी ही पड़ेंगी। और जैसे ही हम उन्हें मिट्टी में ट्रांसफ़र करते हैं तो वो दो चार दिन में या तो सूखने लगती हैं या गल जाती हैं। अब देखिए दोस्तों, वाटर में cuttings बहुत ही आसानी के साथ लग जाती हैं। बस पानी टाइम टू टाइम चेंज करना होता है हमें, क्योंकि पानी तो एक फ्री मीडियम है और cuttings को रूट डेवलप करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए जो पानी में ईजिली मिल जाती है, तो जड़ें जल्दी बनने लगती हैं। लेकिन मिट्टी एक ठोस मीडियम है, उसमें ऑक्सीजन इतनी जल्दी नहीं मिल पाती है। cuttings को जड़ें डेवलप करने के लिए इसलिए टाइम लग जाता है। कई बार सडन चेंज के कारण, यानी कि पानी से एकदम मिट्टी में कटिंग को ट्रांसफ़र करने पर प्लांट खराब हो जाता है, क्योंकि उसे ऑक्सीजन नहीं मिल पाती जो कि पानी में इजली मिल रही थी, इसलिए कटिंग सूख जाती है या फिर गल जाती है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि हम किसी भी मौसम में पानी से मिट्टी में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते कटिंग को, इसके लिए हमें अनुकूल वातावरण भी देखना पड़ता है। जैसे कि जब प्लांट्स का ग्रोइंग टाइम हो, यानी कि स्प्रिंग या फिर मानसून, वैसे अप्रैल तक भी मौसम ठीक ठाक ही रहता है और अक्टूबर नवंबर भी अच्छा रहता है, लेकिन भीषण गर्मी या फिर बहुत तेज़ सर्दी में ट्रांसफ़र नहीं करना चाहिए। तो आज की वीडियो में फुल डेमो के साथ और अपडेट के साथ मैं दिखाऊंगी कि जो मैंने ड्रेसिना की कटिंग पानी में उसकी रूट्स उगाई थी, उसे मिट्टी में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे ताकि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले और हमारा प्लांट ख़राब भी ना हो। आज की वीडियो में आप देखेंगे। और यही तरीका आप किसी भी प्लांट के साथ कर सकते हैं और जो पानी में उगाया हो। इस वीडियो को बनाने में करीब डेढ़ महीने का टाइम मुझे लग गया, लेकिन उम्मीद करती हूँ वीडियो आप सबके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित रहेगी। तो फरवरी लास्ट में मैंने जो है एक ड्रेसिना की कटिंग इस तरह काट कर पानी में लगाई थी और उसे शेड में ही रख दिया था। पानी चार पाँच दिन में मैं चेंज करती रहती थी। दस बारह दिन में एक इंच तक रूट्स आ गई थी और पंद्रह सत्रह दिन में इस तरह इसमें रूट्स बन गई थी जो आप देख रहे हैं अभी इसमें। तो पहला टिप यह है कि जब कटिंग की दो तीन इंच तक रूट निकल आए तब आप उन्हें ट्रांसफ़र के काबिल समझे। दूसरा, मौसम भी अनुकूल, यानी कि मार्च है, बीस तारीख है, पौधों का ग्रोइंग सीज़न है, यानी प्लांट्स को ट्रांसफ़र करने का एकदम बेस्ट टाइम है। सबसे पहले तो आप ले लें एक प्लास्टिक का डिस्पोजेबल ग्लास। मेरी कटिंग काफ़ी बड़ी है तो मैंने बॉटल का एक हाफ पार्ट काट के ले लिया है, लेकिन प्लास्टिक डिस्पोजेबल ग्लास लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उसे हम आसानी से काट कर धीरे से रूट्स को बिना डिस्टर्ब किए प्लांट को बाहर निकाल कर किसी बड़े पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। खैर, मैंने बॉटल ही ले ली है। पहले दिन हम इसमें दो तीन चम्मच नॉर्मल Garden soil बिना खाद वाली डालेंगे। वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई तो कोई बात नहीं, इसमें मिट्टी डली हुई है। इसमें आप देख सकते हैं पानी काफ़ी ज़्यादा है, मिट्टी कम, तो कटिंग को कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है पानी से ऑक्सीजन लेने में और थोड़ी सी मिट्टी की भी उसे आदत हो जाएगी। तो आज बस इतना ही मिट्टी डालेंगे और उसे शेड में रख देंगे। चौबीस घंटे के बाद यानी कि दूसरे दिन हम इसमें पाँच छः चम्मच यानी कि आधी कटोरी मिट्टी इसमें डालेंगे, फिर इसे वापस शेड में रख देंगे। तो मैं इसमें ये मिट्टी डाल रही हूँ, आधी कटोरी लगभग। अभी भी आप देख सकते हैं इसमें पानी काफ़ी ज़्यादा है, मिट्टी थोड़ी सौगी हो गई है, लेकिन अब इसे धीरे धीरे थोड़ी और मिट्टी की आदत पड़ जाएगी। देखिए पानी अभी काफ़ी ज़्यादा है, तो इस तरह से हम धीरे धीरे इसमें मिट्टी डालते जाएंगे और इस कटिंग को मिट्टी की आदत पड़ती जाएगी। लेकिन पानी देखें अभी भी ज़्यादा है। अब तीसरा दिन है, इसमें हमने थोड़ी और मिट्टी डालनी है आज, तो आधी कटोरी मिट्टी हम आज फिर से डाल देंगे इसमें। और अब आ गया है चौथा दिन, तो चौथे दिन हम इसको पूरा मिट्टी से कवर कर देंगे। तो आज जितनी भी मिट्टी इसमें आएगी मैं इसको पूरा इसमें डाल दूंगी, जितने में ये पानी सूख जाएगा। बस तीन से चार दिन में ये प्रोसेस हमें कंप्लीट कर लेना है। तीन चार दिन से ज़्यादा इस तरह से हमने नहीं करना है। अब तीन चार दिन में धीरे धीरे इस प्लांट को रू, की रूट्स को अंधेरे में रहने की आदत पड़ गई है। जब मिट्टी काफ़ी सूखने लगे, क्योंकि इस बॉटल में होल नहीं था तो मिट्टी कई दिन में सूखेगी, तब आप इसमें थोड़ा सा जैसे और पौधों में पानी देते हैं थोड़ा पानी दे दें। अब आपका प्लांट यानी कि मिट्टी में ट्रांसफ़र हो चुका है। कुछ दिन इसे मैंने ऐसे ही ग्रो होने दिया ताकि और रूट्स डेवलप हो जाएं। तो आज पंद्रह दिन के बाद मैं इसे आपको दिखाती हूँ। तो ये वही प्लांट है, पुरानी पत्तियाँ कुछ कुछ सूख चुकी हैं लेकिन नई ग्रोथ भी स्टार्ट है। आप देख पा रहे हैं ये जो छोटी सी इसमें एक लीफ नई निकली है। अब वैसे तो इसे डायरेक्ट बड़े पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि रूट्स मिट्टी में भी धीरे धीरे पनप रही हैं। तो अभी मैं इसको निकाल कर आपको दिखाती हूँ कि कितनी रूट्स इसमें डेवलप हो गई हैं और पंद्रह दिनों में। तो देखिए बॉटल का फिर यही है कि इस तरह से थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है निकालने में। अगर डिस्पोजेबल ग्लास होता तो उसको हम आराम से कट करके आराम से ये रूट्स या ये प्लांट जो है हम निकाल सकते थे। तो इसमें थोड़ा सा मुझे ध्यान से करना पड़ रहा है क्योंकि बॉटल थोड़ी सी सख्त होती है। तो मैंने इसे निकाल लिया है और रूट्स आप देख देख सकते हैं कि जब पानी में थी तो कैसी थी और मिट्टी में ये किस तरह से काफ़ी ज़्यादा घनी हो गई हैं। मिट्टी में ट्रांसफ़र करने के बाद ना तो ये सूखी हैं ना गली हैं और हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रही। तो यकीन माने ये तरीका हमेशा ही कामयाब होता है। तो चलिए लगे हाथों मैं इसको एक छः इंच के पॉट में ट्रांसफ़र कर देती हूँ और इस तरह आप भी कर सकते हैं। तो बस यही कुछ टिप्स आपको फॉलो करने हैं जब आप पानी से मिट्टी में कटिंग को ट्रांसफ़र करें कि एक तो आप प्लास्टिक का ग्लास ले लें, मिट्टी जो हम उसमें डालेंगे वो खाद रहित हो यानी कि केवल मिट्टी हो, या फिर आप उसमें थोड़ा सा सैंड भी मिला सकते हैं ताकि वेल ड्रेन हो जाए और रूट्स को फटाफट फैलने में मदद हो। मौसम भी अनुकूल होना चाहिए और रूट्स जो है दो तीन इंच तक निकली होनी चाहिए, तभी हम उसे पानी से मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और हेल्पफुल भी रही होगी। अब आप इजीली कटिंग को पानी से मिट्टी में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच पाए। नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नई वीडियो डालूं तो आपको जल्दी से पता चल जाए।
हो सके तो अपने गार्डनर मित्रों के साथ शेयर भी कर दें ताकि उनको भी इस तरह की वीडियोस का लाभ मिल सके। कटिंग हमने बड़े पॉट में शिफ्ट कर दी है और अच्छे से थॉरली इसमें हम वाटरिंग कर देंगे और शेड में रख देंगे। इसी प्रोसेस से आप किसी भी कटिंग को, यानी कि जो पानी में लगी हुई है, उसको मिट्टी में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस प्रोसेस से ना ही आपकी कटिंग कभी सूखेगी और ना ही गलेगी। तो अब विदा लेने का टाइम आ गया है। मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening.